हेलो दोस्तों, welcome back to my YouTube channel. आज का ब्लॉग बड़ा ही डिफरेंट होने वाला है। आज का ब्लॉग एक सॉल्यूशन ब्लॉग है। एक्चुअली ये मैक्सिमम घरों में होते होंगे जहाँ पे छोटे बच्चे हैं। वो क्या करते हैं ना, सामान अगर उनके पास रहा खेलने लेने का, आजकल खेलते कम है बच्चे और सामान इधर उधर फेंक देते हैं। मैक्सिमम जो है वो पलंग के पीछे फेंक देते हैं। तो मेरी बच्ची वृंदा तो बहुत फेंकती है, सबसे ज़्यादा तो वो फ़ोन फेंकती रहती है।
नहीं चलना है, नहीं चलना।
हे गाइस, तो आपने जैसा कि देखा कि जैसे ही मैं झाड़ू लगाई उसमें से ढेरों सारे सामान निकले हैं। खिलौना वगैरह आप देख रहे हो। वृंदा खेलती है और क्या करती है ना, इस पे खेलती है। एक्चुअली वो इसका ना वो इस पे खेलती है, इस पे खेलती है तो इतना स्पेस जो है ना वो बचा हुआ है, तो ये सारे खिलौने पलंग के नीचे चले जाते हैं। इवन क्या सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम तब होता है जब वो फ़ोन को फेंक देती है और फ़ोन नीचे चला जाता है, तो उसको निकालने में तो सीरियसली जान निकल जाती है। तो आज मैं ना इसका परमानेंट कुछ उपाय सोच के रखी हूँ, वो कर ही लेती हूँ, क्योंकि ये ना रोज़ रोज़ का हो गया है और रोज़ रोज़ पॉसिबल नहीं होता है। और फ़ोन का ना मेरा जो स्क्रीन है वो ऑलमोस्ट टूट गया है, उसका जो टेम्पर ग्लास है वो पूरा क्रश हो चुका है। तो आज मैंने फाइनली उसके लिए एक इलाज सोच के रखा है, तो चलिए उसको शुरू करती हूँ मैं। तो यहाँ पे दोस्तों सबसे पहले देखिए कि मैंने ये एक फ़ोम लिया है। ये कार्टून ना आया हुआ था, फ्रिज जब मैंने लिया था ना उसके संग आया हुआ था, तो ये रखा हुआ था। तो मैंने सोचा है कि पलंग के साइड में किनारों में ना मैं इसको अटकाऊंगी, जिससे वृंदा अगर खेलती भी है उस साइड, क्योंकि बच्चे को आप किस हद तक रोकोगे और जितना रोकोगे वो वही चीज़ उतना करने के लिए बेचैन रहते हैं। तो इसका परमानेंट सॉल्यूशन मैंने निकाला है अपने दिमाग से कि इसको ना मैं उस किनारी में जितना भी ये स्पेस है उसके बीच में अटकाऊंगी, ताकि वो कुछ भी फेंके कुछ भी करे तो वो गिरे नहीं, नीचे नहीं गिरे, ऊपर ही अटका रहे। एक्चुअली सबसे ज़्यादा मेरा फ़ोन डैमेज हो चुका है, उसकी स्क्रीन डैमेज हो चुकी है, वो इतना फेंकती है। अगर वो फ़ोन देखती रहती, मैं उसे लेने जाऊंगी, वो फटाक से फेंक देती है। तो इसलिए मैंने सोचा है कि मैं इसे इससे जाम कर दूं, ताकि जो है वो फेंके भी तो नीचे ना गिरे और निकालने में भी उतना ही कमर को दिक्कत होता है, क्योंकि पलंग के नीचे में बिल्कुल स्पेस नहीं रहती, बहुत छोटी सी स्पेस रहती है, तो उसको निकालने में उतना ही प्रॉब्लम होता है। तो दोस्तों यहाँ पे उसके किनारी का जो पट्टा आप देख रहे हो, जो थोड़ा सा उठा हुआ, उसको मैं कट कर रही हूँ। चारों किनारों से पहले मैं उसको कट करके निकाल लूँगी। और मैंने नाप लिया है, मेरे 4 फिंगर के बराबर उसमें स्पेस है, तो उसी के फिंगर से मैंने नाप के ये कट कर रही हूँ साइड के किनारे, जैसा कि आप देख रहे हो। और इसको देखो लगा रही हूँ मैं।
मैं क्लोज से आपको दिखाऊंगी कि कैसे मैं फिक्स कर रही हूँ पलंग के साइड में। एक्चुअली ये बहुत बड़ी इशू हो रही है ना, मतलब हस्बैंड का फ़ोन, मेरा फ़ोन, चाहे वो मैं कोई भी क्लिप इसके लिए लाती हूँ, चाहे फिर कोई खिलौना लेके आती हूँ, स्केच पेन लेके आती हूँ, कुछ भी लेके अगर मैं आती हूँ तो वो मुझे पलंग के नीचे ही फेंका हुआ हमेशा मिलता है। तो इस तरह से दोस्तों देखिए कि हम क्या कर रहे हैं ना, इसको थोड़ा सा टाइटली करके करेंगे ताकि ये अटका रहे, कहीं गिरे ना वज़न पड़ने से, क्योंकि फ़ोन का थोड़ा बहुत तो वज़न होता ही है। तो इसको टाइटली इसमें अटकाएंगे। तो यहाँ मेरा जो पलंग है ना वो वॉल से थोड़ा सा तिरछा है, क्योंकि इसकी जो घर की दीवारें बनी हुई है वो टेढ़ी बनी हुई है घर की दीवारें, तो कहीं पे कम लग रहा है, कहीं पे ज़्यादा लग रहा है, तो वो थोड़ी सी मुझे प्रॉब्लम हुई उसको कट करने में। कहीं पे पतला फोम चाहिए था तो कहीं पे थोड़ा सा बड़ा फोम लग रहा था। तो यहाँ पे देखिए मैं एडजस्ट करने की पूरी कोशिश कर रही हूँ और इसके बाद मैं लास्ट में आपको रिज़ल्ट भी दिखाऊंगी कि अगर सामान में डालती हूँ या फिर फ़ोन में डालती हूँ उसके ऊपर। ये जो आप पलंग की चौड़ी सी किनारी देख रहे हो, ये इसका फेवरेट प्लेस है। यहाँ से गिर के उसने अपना हाथ भी तोड़ लिया था और ये इसका फेवरेट प्लेस है। ये जब भी कुछ करती है यहीं पे खेलती रहती है, चाहे वो उसका खिलौना हो, चाहे वो फ़ोन हो, चाहे वो कुछ भी हो, उसके ऊपर रेलगाड़ी बना के चलाती रहती है। तो ये इसका फेवरेट प्लेस हो गया है दोस्तों। तो यहाँ पे देखिए इस तरह से मैंने फोम को बैठा बैठा के चारों तरफ से जाम करना है मुझे, ताकि वो कुछ भी फेंके तो डायरेक्टली नीचे ना जाए और अटका रहे। और इस तरह से सेट किया है मैंने कि अगर कोई दूर से देखेगा तो वो बिल्कुल नहीं समझेगा कि यहाँ पे कुछ लगा हुआ है। और डबल फ़ायदा है मेरा कि अब नीचे उतना सामान जाएगा नहीं, उतना गंदा होगा नहीं और सामान खोएगा नहीं। मैं इसके हज़ारों क्लिप लेके आ चुकी हूँ दोस्तों, और वो फेंक देती है, उसको लगाना पसंद नहीं है, वो फेंक देती है और मैं फिर से नए लेके आती हूँ। तो इससे मेरा पैसा भी बर्बादी होता है, तो वो भी बचेगा। तो बहुत सारे इशू एक चीज़ से सॉल्व हो सकते हैं दोस्तों। तो हो सकता है ये वीडियो आपके भी बड़े काम की हो, तो वीडियो पूरा देखिएगा। मैं लास्ट में रिज़ल्ट भी दिखाऊंगी। और मुझे तो यही लगता है कि मैक्सिमम बच्चे इसी तरह के करते होंगे कि सामान को इस तरह से पीछे फेंकते होंगे और निकालना उतना ही प्रॉब्लम होता है दोस्तों, बहुत प्रॉब्लम होती है निकालने में। मेरे पलंग में तो फिर भी थोड़े बहुत स्पेस है, मेरी फ्रेंड बताती रहती है उसके पलंग में स्पेस भी बिल्कुल नहीं है और बच्चा फेंकता है तो उसे पलंग को एक साइड से दूसरे साइड करना पड़ता है, उसकी कमर टूट जाती है इस चक्कर में। तो उसे एक साइड से दूसरे साइड हिलाना पड़ता है, फिर जाके उसका जो वो सामान है वो निकाल पाती है। वहाँ की चीज़ तो वो छोड़ ही देती है, कभी कभार फ़ोन गिराता है तो ही वो इस तरह के काम करती है। तो बच्चे बहुत बदमाशी करते हैं, आजकल के बच्चे खेलना कम पसंद करते हैं और शैतानी ज़्यादा पसंद करते हैं। तो यही हाल मेरे घर में भी है, वृंदा भी यही करती है, एक भी सामान नहीं होता है जो उसको फेंके बिना वहाँ पे रहे वो। तो इसलिए दोस्तों मैंने ये सॉल्यूशन निकाला है।
थोड़ी सी मेहनत हुई मेरी, क्योंकि वो हुआ इसलिए वो भी क्योंकि मेरा दीवार टेढ़ा है तो कहीं पे स्पेस कम ले रहा था, कहीं अगर पतला डाल रही थी तो दिक्कत हो रहा था, कहीं पे ज़्यादा हो रहा था तो नीचे गिर जा रहा था, तो इस तरह से। लेकिन फाइनली लास्ट में वो पूरा हो गया दोस्तों। और उसके बाद जो रिज़ल्ट आया वो बहुत ही अच्छा था। मेरा काम जो है वो परफेक्ट हो गया। अब फाइनली वो कुछ भी डालती है तो गिरेगा नहीं। अगर आपके संग ऐसी कोई प्रॉब्लम होती है तो एक बार मेरा ये सॉल्यूशन ज़रूर ट्राई कीजिएगा। मे बी ये पूरा फुलफिल आपके संग भी हो, हेल्पफुल हो। तो अगर ये वीडियो आपके काम का हो, आपको पसंद आया हो तो मेरे चैनल को लाइक सब्सक्राइब करना बिल्कुल नहीं भूलिएगा दोस्तों, क्योंकि मैं अपने लाइफ के जितने भी पार्ट्स होते हैं वो आपके सामने रखती रहती हूँ और मेरे माइंड में जो जो आता रहता है वो भी मैं आपके सामने लेकर आती हूँ इस वीडियो के ज़रिए। तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। ये छोटी छोटी चीज़ें हम सबके घर में होती ही रहती है
मम्मी करो,
और इसका बस ये देसी जुगाड़ मैंने लगाया है।
अरे मम्मी करो,
तो फाइनली देखिए ये सेट हो चुका है दोस्तों। और अब इस पे मैं दिखाती हूँ आपको कि देखिए ये सामान इसी तरह से रख के ना, वृंदा का आदत है कि वृंदा इसी तरह से रख के खेलती रहती है और इसका एक एक सामान है वो फेंकती है। तो मैंने कहा चलो आप ट्राई करो कि तुम जो फेंकती हो तो वो नीचे जाएगा कि नहीं जाएगा। और ये तो फिर भी हल्के फुल्के है तो ये तो वैसे भी नहीं मतलब ना कोई बर्डन देंगे। लेकिन फ़ोन सबसे मेरे पास एक डम फ़ोन था, वो मैंने उसको दिया है कि चलो अब वो डाल के दिखाओ तुम कि वो फ़ोन गिरता है कि नहीं होता है। तो देखिए वहाँ पे वो फ़ोन मैंने डाला है।
अरे मम्मी करो, करो,
तो वो तो बच्ची है, उससे उतना नहीं होता, वो तो फेंकना जानती है सिर्फ।
अरे करो ना,
तो अब मैं खुद से आपको करके दिखाती हूँ कि फ़ोन अगर डालते हैं हम तो क्या होता है।
करो।
देखिए दोस्तों, पहले क्या करती ना, फटाक से नीचे चला जाता, नीचे जाने के बाद इसका बैंड बज जाता था। फाइनली ये काम कर गया मेरा। और thank you for watching दोस्तों, बाय।